तो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका इस अमेजिंग सी अमेंडमेंट वीडियो में। And before we begin with the video, जल्दी से अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए। जैसे स्टूडेंट्स की तरह आप अपनी अटेंडेंस लगाते थे तो क्लास में कितने अच्छे से सब कुछ समझ आता था, तो फटाफट अपनी अटेंडेंस लगा दीजिए वीडियो को लाइक करके। And let's begin with this amazing amendment. बहुत ही छोटी मोटी प्यारी सी वीडियो है, कुछ ज्यादा कुछ है नहीं, बस मजा आ जाएगा। आओ स्टार्ट करते हैं। Topic name is NOCLAR, non compliance with laws and regulation. ठीक है सर, नो क्लार का क्या मतलब है? बेसिक देसी भाषा में बताए तो अगर आपका जो क्लाइंट है, अगर आपका जो एम्प्लॉयर है, वो अगर नहीं कंप्लाई कर रहा, ठीक है, with the laws and regulation, उसको नो, नो क्लार बोलते हैं। तो कोई रॉकेट साइंस वाली कोई बात नहीं है, छोटी छोटी बात है, आओ समझते हैं। It comprises an acts of omission और कमीशन। या तो जो करना था वो नहीं किया, या जो किया वो गलत किया। ठीक है, ओमिशन मतलब जो करना चाहिए था नहीं किया, या जो किया वो गलत किया। It can be again intentional और unintentional, contrary to a prevailing law और रेगुलेशन। अब सर ये किया किसने है? जो ओमिशन और कमीशन है ये की किसने है? ये करी है या तो आपके क्लाइंट ने या आपके एम्प्लॉयर ने। अगर आप एक सीए इन प्रैक्टिस हैं तो आपका क्लाइंट होगा, अगर आप एक सीए एज अ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं तो वो आपका एम्प्लॉयर होगा, या फिर जो आपका क्लाइंट है या फिर आपका जो एम्प्लॉयर है उसका जो टीसीडब्ल्यूजी है और जो मैनेजमेंट है उसने ये हरकत करी है, या उनके साथ जो लोग काम कर रहे हैं, other individuals working for and under the direction of the client और एम्प्लॉइंग ऑर्गेनाइजेशन, they have covered it. तो अगर इनमें से किसी ने भी गड़बड़ करी है तो आपको क्या करना है, यही इन रेगुलेशंस में लिखा है। सर एग्जाम्पल्स ऑफ गड़बड़ बताओ, एग्जाम्पल्स ऑफ गड़बड़ बताओ। तो भाई साहब गड़बड़ हो सकती है क्या क्या? या तो ये लोग फ्रॉड करते हैं, घूस खाते हैं, करप्शन करते हैं, ब्राइबरी करते हैं। सर घूस और करप्शन कौन लोग करते हैं? जनरली घूस और करप्शन कौन लोग करते हैं? बैंक वाले करते हैं। जल्दी से बताओ, घूस और करप्शन कौन करते हैं? बैंक वाले लेते हैं। बैंक का जो मैनेजर है टेबल के नीचे से घूस लेता है, टेबल के ऊपर से लोन देता है। So banking and other financial products and services. आई बात समझ? अब सर बैंक से हमें एक पॉइंट और याद आया, मनी लॉन्ड्रिंग का। क्या बात कर रहे हो? हाँ, जो हमारी बैंक्स होते हैं उनको भी तो जो prevention of money laundering act होता है उसमें एक सेक्शन होता है ना 11 या 12, उसमें रिपोर्टिंग अथॉरिटी की बात होती है। क्या आपको ऐसा याद है? रिपोर्टिंग अथॉरिटी की बात करते हैं मनी लॉन्ड्रिंग में। सर आप ऑडिट के बीच में पमला क्यों घुसा रहे हो? मेरी मर्जी, तुम्हारा क्या जा रहा है, मेरे को अच्छा लगता है घुसाने में। जल्दी से बताओ, मनी लॉन्ड्रिंग आएगा? हाँ सर आ सकता है। तो मनी लॉन्ड्रिंग की बात करते हैं, टेररिस्ट फाइनेंसिंग की बात करते हैं, प्रोसीड्स ऑफ क्राइम की भी बात कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है सर। और बताओ सर, अब जब मनी लॉन्ड्रिंग की बात हो ही रही है बैंकिंग में, बैंकिंग में जो आपका डेटा है उसको भी तो प्रोटेक्ट करना है, तो डेटा प्रोटेक्शन से भी कोई दिक्कत हो सकती है। आई बात समझ? Yes sir. और बताओ सर, और, और क्या क्या दिक्कतें हो सकती हैं? Plus it can be regarding the tax payments, pension liabilities और पेमेंट्स, यहां पे भी दिक्कत हो सकती है।
पब्लिक हेल्थ और सेफ्टी को लेके उनकी नॉन कंप्लायंस हो सकती है, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन को लेके नॉन कंप्लायंस हो सकती है। Last point is securities, markets and trading. Sir क्या ये सारे एग्जांपल्स याद रखने हैं? देखो icai है, कुछ भी पूछ सकता है, जहां वो पांच छह पॉइंट दे देता है तो वो कुछ भी पूछ सकता है। तो मैं आपको सिंपल तरीका बताता हूं याद रखने का। सबसे पहले बोलो फ्रॉड, करप्शन और ब्राइबरी। फिर ब्राइबरी से याद आया घूस कौन लेता है, बैंक वाले लेते हैं। बैंक से याद आया पमला, पमला के बाद आप ये बोल सकते हो बैंक में डेटा का भी फ्रॉड हो जाता है तो डेटा प्रोटेक्शन करनी है। एक, दो, तीन और चार, ये चारों पॉइंट तो हमारे दिमाग में गए, डन डना डन डन। फिर हम बात करते हैं पब्लिक की। पब्लिक के पास हम चलते हैं, जब जैस, जैसी चार पॉइंट्स हो जाए पब्लिक के पास चलना। पब्लिक से पूछो पब्लिक की हेल्थ और सेफ्टी क्यों खराब हो रही है? सर हेल्थ इसलिए खराब हो रही है क्योंकि एनवायरमेंट की बैंड बजी पड़ी है। So the sixth point is environmental protection. मजा आ गया सर। फिर से जल्दी से बताओ क्या क्या पॉइंट्स करें। सबसे पहला पॉइंट क्या था? भूल गए। ऐसे कैसे भूल गए? फ्रॉड था ना, फ्रॉड और वो क्या नाम था, फ्रॉड की बात की थी और किसकी बात की थी? ब्राइबरी की बात की थी। ब्राइबरी कौन करते हैं? बैंक वाले। बैंक का मतलब था banking and other financial products and services. फिर बैंक से याद आया था पमला, यानी मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज होती है, और मनी लॉन्ड्रिंग के साथ साथ हमने बोला था डेटा भी उड़ जाता है, तो डेटा प्रोटेक्शन की बात करेंगे। चलो पब्लिक के पास चलते हैं। Public health and safety, public की हेल्थ क्यों खराब हो रही है? एनवायरमेंट खराब है। Environmental protection is the last point. फटाफट ये छह के छह पॉइंट्स अभी याद कर लो, भले वीडियो पॉज करके कर लो, and then let's move ahead. Now some important facts about NOCLAR are given below. ये तीन छोटी छोटी बातें आपने याद रखनी है। सर नोकलार का मतलब है non compliance with laws and regulation, यानी अगर कोई नॉन कंप्लायंस होगी तो आपको रिपोर्ट करके चलनी है। बट एक बात बताओ, क्या हमें सारे लॉज एंड रेगुलेशंस की एक्सपर्टीज होनी चाहिए? नमिता थापड़ क्या बोलती है, इसमें मेरी एक्सपर्टीज नहीं है, I am out. तो आप ये बोलो एक्सपर्टीज की जरूरत नहीं है, बट एक बेसिक वर्किंग नॉलेज की जरूरत है जो एक ऑडिटर को वैसे भी होनी चाहिए। एक बात बताओ, जब आप किसी क्लाइंट का ऑडिट करने चाहते हो तो क्या आपको इनकम टैक्स एक्ट की एक्सपर्टीज नॉलेज होती है? नहीं, बट आपको बेसिक्स पता होते हैं कि टीडीएस क्या होता है, टीडीएस कितने रेट पे काटा जाता है, किन किन चीजों पे काटा जाता है, आपको सब बेसिक बेसिक बातें पता होती है। इसी तरह मैं एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड एक्ट की बात करूं, आपको पता है ईपीएफ क्या होता है, ईएसआई क्या होता है, बट इनकी एक्सपर्टीज नॉलेज नहीं होती। तो जो वर्किंग नॉलेज है उतनी काफी है इसको करने के लिए ऑडिट को। सेकेंड पॉइंट, कई छोटी छोटी चीजों को आपने इग्नोर करके चलना है, जैसे कि जो एकदम मामूली इनसिग्निफिकेंट बातें, पांच सौ रुपए की छह सौ रुपए की पेनल्टी क्लाइंट पे लग रही है, उसको इग्नोर करो। कैसी कैसी छोटी छोटी तुच्छ बातें करते हो। और बताओ सर, जो उनके पर्सनल मिसकंडक्ट है, सर पर्सनल मिसकंडक्ट यानी आज क्लाइंट को भाभी जी ने बोला था शाम को आलू प्याज लेके आना, क्लाइंट भूल गया, भाभी जी से लड़ाई हो गई, क्या वो पर्सनल मिसकंडक्ट इसमें आएंगे? नहीं। जो मिसकंडक्ट बिजनेस से रिलेटेड नहीं है उसका इससे कोई लेना देना नहीं। And the third point is disclosures which is contrary to law is not required. यानी ये कहता है अगर कोई नॉन कंप्लायंस होती है तो एज एन ऑडिटर आपने डिस्क्लोज करके चलनी है, बट अगर लॉ कहता है मत करो तो मत करना। सबसे ऊपर लॉ। तो आपने लॉ की सुननी है, अगर लॉ कहता है डिस्क्लोजर नहीं करना तो नहीं करेंगे, हमारा क्या जा रहा है। अब आता है sir applicability of NOCLAR in India. Before I discuss about India, let's talk about international. Sir internationally कहते हैं NOCLAR is applicable to all the assignments, यानी एक मेंबर इन प्रैक्टिस कोई सा भी असाइनमेंट ले लें उस पर NOCLAR एप्लीकेबल होगा। If I talk about employee, सारे एम्प्लॉयर्स पे एप्लीकेबल है for the members in service. But icai की बात करें तो icai ने पहले बोला था लिस्टेड एंटिटी सॉरी कवर्ड है, सही बोल रहा हूं? हाँ, पहले यही था। अब इन्होंने अमेंडमेंट देके बोला audit engagements of listed entities, उसमें भी एक अमेंडमेंट डाल दी और बोला हैविंग नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा। कम ऑन, सिर्फ लिस्टेड एंटिटीज नहीं, एक कंडीशन और सेटिस्फाई करनी है कि नेटवर्थ 250 करोड़ या उससे ज्यादा होनी चाहिए। इसको प्लीज स्टार मार्क कर लो, मुझे लगता है ये icai आपसे एमसीक्यू में पूछ सकता है, तो ये बात आप ध्यान रख के चलेंगे। If I talk about members in service, तो जो एंटिटीज लिस्टेड हैं उनके जो की मैनेजेरियल पर्सन्स हैं सीए, फिर से बोल रहा हूं, उनके जो की मैनेजेरियल पर्सन्स हैं सीए, उनके ऊपर भी NOCLAR एप्लीकेबल होगा। Alright, now sir what are the steps to be taken? अगर आपको कोई नॉन कंप्लायंस मिलती है, कूदना नहीं है, चीजों को समझना है। फिर से बोल रहा हूं, अगर कल को कहीं कोई गड़बड़ मिलती है तो पहले उसकी अंडरस्टैंडिंग लो, पहले उसको डाइजेस्ट करो, वो है क्या। Take an understanding of the matter, तभी आप उसको एड्रेस कर पाओगे। कम ऑन, पहले आप उसकी अंडरस्टैंडिंग लो, फिर आप उसको एड्रेस करो। सर हमें एड्रेस करना नहीं आ रहा, बोलो मेरे साथ, हमें एड्रेस करना नहीं आ रहा, तो अपने दोस्त से एडवाइस ले लो। आपका कोई दोस्त होगा तारक मेहता टाइप्स, तारक मेहता जी के पास जाओ और उनकी एडवाइस लेके आओ एंड डिटरमाइन करो क्या आपको कुछ फर्दर एक्शन लेने की जरूरत है। एंड जब आपने सारी चीजें सीख ली, अब आपको पता चल जाएगा कि क्या आपको डिस्क्लोज करने की जरूरत है भी या नहीं। And the next point is imminent breach, यानी अगर आपको देखना है कि डिस्क्लोज करने की जरूरत है या नहीं, तो पहले ये देखो कि क्या ये जो नॉन कंप्लायंस हुई है कहीं इससे कोई सीरियस हार्म, ठीक है, सीरियस हार्म या सीरियस दिक्कत तो नहीं होने वाली एम्प्लॉइज को, इन्वेस्टर्स को, जिनसे लोन लिया है उनको, एंड जो भी आप काम करते हो उसको डॉक्यूमेंट करके चलना है। तो these are the steps to be taken for responding. वापस धीरे धीरे चलते हैं, पहले तो चीजों को समझेंगे, take an understanding of the matter. समझ में आ गई, मान लो थोड़ी बहुत समझ में आ गई, अब आप एड्रेस करने चलो। सर एड्रेस कर रहे थे पर समझ में नहीं आया, एड्रेस कैसे करेंगे? हमें मैटर तो समझ में आया बट ये नहीं समझ में आ रहा एड्रेस किससे करें। तारक मेहता से पूछो, तारक मेहता से आप एडवाइस लेके आओ, seeking advice from the matter.
Then फिर डिटरमाइन करो कुछ और एक्शन लेने की जरूरत है, एंड एक्शन लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा सर, रिस्पॉन्ड करना पड़ेगा। So determine whether to disclose it to an appropriate authority. So the action is disclosure to the authority. What is the action sir? It is disclosure to authority. And disclose तभी करेंगे जब इमिनेंट ब्रीच होगी। सर इमिनेंट ब्रीच के बारे में पहले आपके कोर्स में प्रोविजंस थे, icai ने उसको अमेंडमेंट देके हटा दिया, तो thank you icai. And आखिरी में आप बोलो सारी चीजें हम डॉक्यूमेंट करेंगे, फिर से अंडरस्टैंडिंग ऑफ द मैटर, फिर हम उसको एड्रेस करेंगे। एड्रेस करना समझ में नहीं आता तो एडवाइस लेके चलो। अब सर एडवाइस ली, अब हमको ये देखना क्या एक्शन लेने की जरूरत है। एक्शन यानी आपको कहीं ना कहीं उसको बाबा जी की जय, कहीं ना कहीं आपको क्या करना है, उसको रिपोर्ट करके चलना है। अब आप रिपोर्ट तब करेंगे जब इमिनेंट ब्रीच है, एंड इमिनेंट ब्रीच के बाद उसकी डॉक्यूमेंटेशन करो। अब सर डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या करेंगे, सबसे पहले तो अगर आपको कोई गड़बड़ मिली तो आप ये देखो मैनेजमेंट और टीसीडब्ल्यूजी ने कैसे उस पर रिस्पॉन्ड किया, ठीक है। Then the course of action जो आपने लिया, and the last point is whether you are satisfied, whether you are satisfied that the responsibility of public interest has been fulfilled. So the first thing is how the management and TCWG responded to the matter. Second thing is the course of action that you took, the judgments that you made and the decisions that you took having regard to a reasonable and informed third party test. Sir, third party test यानी अगर आप नहीं होते कोई और थर्ड पार्टी होती तो वो क्या इस केस में वही करती जो आपने किया, तो यही पॉइंट को हम थर्ड पार्टी टेस्ट कहते हैं। सो, आपने मैनेजमेंट ने कैसे रिस्पॉन्ड किया वो तो ठीक है, बट आपने किस क्या एक्शन लिए। And last point is, third point is satisfied. क्या आप अपने आप से सेटिस्फाइड हैं? So, जैसे मैं आपसे अब सवाल पूछता हूं, क्या आप अपनी प्रिपरेशन से सेटिस्फाइड हैं? जो भी आंसर हो बोलो हाँ। जब तक तुम अपनी प्रिपरेशन से सेटिस्फाइड नहीं होगे, icai को कैसे सेटिस्फाई करोगे? तो कॉन्फिडेंस पूरा होना चाहिए, ठीक है। हम भी हैं जोश में, yes sir. Now comes the last point of NOCLAR, which is very very easy. NOCLAR versus SA 250। Sir SA 250 और NOCLAR की लड़ाई करा दो। मैंने कहा था लड़ाई नहीं कराते, समझते हैं। इसी पॉइंट में आपको SA 250 भी थोड़ा सा समझ आएगा। SA 250 talks about the auditor responsibility. जिस जिस बच्चे ने 250 पढ़ा है उसको ये बात पता होगी, दो तरह के लॉज होते हैं, एक का डायरेक्ट इफेक्ट होता है, एक का डायरेक्ट इफेक्ट नहीं होता। तो जिनका डायरेक्ट इफेक्ट होता है on the material amounts and disclosure in the financial statement, इनके लिए आपको सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट एविडेंस लेके चलना पड़ता है। याद आ रहा है? याद आ रहा नहीं आ रहा? नहीं आ रहा तो भाई साहब ये भगवान श्री कृष्ण का आशीर्वाद है, ऐसे 250 रिवाइज करें इस वीडियो के बाद, ठीक है सर। दूसरे लॉज जिनका डायरेक्ट इफेक्ट नहीं है, जैसे कि मतलब वो टैक्स और लेबर लॉ नहीं है, क्योंकि टैक्स का तो आता है ना, टीडीएस पेबल फाइनेंशियल स्टेटमेंट में दिखाते हो, लेबर लॉज में पीएफ पेबल दिखाते हो, ठीक है। But if I talk about other laws, जैसे कि मैं बात करूं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट, क्या एनवायरमेंट बैलेंस शीट में दिखाया जाता है? नहीं सर। बट अगर मैं एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट के साथ कंप्लाई नहीं करूंगा तो पेनल्टी लगेगी, and that penalty will have to create a provision in the financial statement. तो ये कहता है other laws and regulations which don't have a direct effect but compliance is fundamental to the operating aspects of business. तो <coughs> इन लॉज के लिए भी, इन लॉज की नॉन कंप्लायंस के बारे में भी आपको एविडेंस लेके चलना पड़ता है, आपको अलर्ट रहना पड़ता है, ऐसा ऐसे ढाई सौ हमको सिखाता है। NOCLAR कहता है कि हम भी ऐसे ढाई सौ जैसे ही हैं, बट हम उन नॉन कंप्लायंस की बात करते हैं जो कॉज करते हैं सब्सटेंशियल हार्म और सीरियस कॉन्सिक्वेंसेस इन फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल टर्म्स। हम सिर्फ फाइनेंशियल टर्म्स नहीं लेते, हम नॉन फाइनेंशियल टर्म्स को भी कंसीडर करते हैं। कहीं ना कहीं ये इमिनेंट ब्रीच की ही बात कर रहा है। तो सर हम इसका क्या करें? चुपचाप रीड करो और आगे बढ़ो। एंड लास्ट पॉइंट इज, ऐसे ढाई सौ कभी स्टेक होल्डर्स को डिफाइन नहीं करता, बट NOCLAR कहता है हमारे स्टेक होल्डर्स हैं, उनको हमें ध्यान में रख के चलना है। सर ये स्टेक होल्डर्स कौन है? क्रेडिटर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं और जनरल पब्लिक है, जिनका सबका साथ सबका विकास होके चलना चाहिए। So this is all about NOCLAR. I hope you enjoyed the video. एक अमेंडमेंट वीडियो और दूंगा प्रोफेशनल एथिक्स की, that portion is not there in your course, but पता नहीं क्यों, बोलो मेरे साथ, बट पता नहीं क्यों icai ने उसकी अमेंडमेंट भी डाल दिया। अब डाल दिया तो कर लेंगे, दस मिनट लगाएंगे and we'll be done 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 done. Video अच्छी लगी तो do give it a like and share with your friends who are giving CA final audit exams in the May November 23 exam, और आगे भी उनके साथ देते रहना और यूं ही चैनल के साथ बने रहना। खुशी से पढ़ेंगे तभी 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 तभी, चलो कमेंट, कमेंट करके बताओ, खुशी से पढ़ेंगे तभी को कंप्लीट करो एंड फिर हम आगे बढ़ते हैं। स्टे कनेक्टेड, स्टे सब्सक्राइब्ड, क्या बोल रहे हो sir? Stay connected, stay subscribed, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।